PHD कॉमर्स चैम्बरର ଶହେ ଷୋହଳତମ ବାର୍ଷିକ ଉତ୍ସବ ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ ତାଜ ହୋଟେଲରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି। ଆମ ସହିତ PradeepMultani ଜି ଅଛନ୍ତି, ଯିଏକି ଭାଇସ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି, ଆସନ୍ତାକାଲି ସେ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା କେତେ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ଥିଲା କୋଭିଡ ଭିତରେ ସେ ଏହି ସେସନକୁ ଆୟୋଜିତ କରିଛନ୍ତି। ସାର୍, ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ स्वागत करता हूँ। अ, क्या बोलेंगे आप, आप प्रेसिडेंट बनने वाले हैं और कितना चैलेंजेस था इस साल आपके लिए? जैसे कोविड, अ, पूरा सेशन कोविड पे चला गया, फिर भी आप annual session बुलाए हैं, कितना चैलेंजेस था और आगे क्या क्या चैलेंजेस है आपके लिए?
ये ज़रूर था कि भाई पिछले साल, पिछले रादर जब से कोविड शुरू हुआ है, बहुत डिफ़िकल्ट पीरियड था। सिलेक्टिव कुछ सेक्टर्स छोड़ के, जैसे हेल्थ केयर हो गया, इस टाइप के, या फार्मास्यूटिकल सेक्टर हो गया, इसको छोड़ के बाकी सारे सेक्टर्स बहुत बैडली हिट हुए थे। लेकिन जो हमारी सरकार है उसने इसको, कोविड नाइन्टीन को, कोविड पैंडमिक को बहुत ही इफ़ेक्टिवली और सही तरीके से उसको टैकल करा। अब हमारी समझ से ऑफ कोर्स हमको पूरी प्रिकॉशन ज़रूर लेनी पड़ेगी, लेकिन हमारी समझ से जो मुश्किल के दिन थे वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुके हैं। और हमारे पास सामने चैलेंजेस ज़रूर है, क्योंकि हमारे को business को फिर रीबिल्ड करना है और जो प्री कोविड लेवल पे जो business है वहाँ पहुँचाना है। हम देख रहे हैं कि जो जीएसटी के जो रेवेन्यू आ रहा है वो फिर जाके बिल्कुल फर्स्ट क्लास हो गया, रोबस्ट हो गया है। और हम सोचते हैं और समझते हैं कि positively now the future will be very bright, there should be no problem.
जैसे कि सर आप हेल्थ सेक्टर की बात की है, अभी जो इंडिया का हेल्थ सेक्टर है जो पहले था, अ, कोविड के पहले, अभी कोविड के बाद दो बार गवर्नमेंट ने उसको भी एलोकेशन, अ, दिए हैं, तो कितना चेंजेस आया है और आगे कितना मुश्किल है सर?
देखिए, कोविड ये जो सेकंड फेज़ आया था उसके बाद गवर्नमेंट हैज़ बिकम, पहले भी एक्टिव था बट अब तो सुपर प्रोएक्टिव हो गए हैं। अब हमने उस समय जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो ऑक्सीजन प्लांट्स की थी। हमने देखा है कि भाई गवर्नमेंट, हर स्टेट गवर्नमेंट, हर सेंट्रल गवर्नमेंट, सब जगह उन्होंने oxygen पीएसए प्लांट्स इंस्टॉल कर दी हैं। और भगवान ना करे अगर फिर कोई आफत आती है तो जाके we are fully prepared to face any eventuality. So things are definitely moving the right direction. हमारी समझ से जो भी अगर इस टाइप की फिर से कोई प्रॉब्लम आती है तो गवर्नमेंट ने बहुत बढ़िया कार्य करा है, हमें कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए।
सर, गडकरी जी आए थे प्रोग्राम में और वो जिस तरह से बोले कि ऊर्जा आगे, अब जब धर्मेंद्र प्रधान जी भी ऑयल सेक्टर में मंत्री थे, वो भी फोकस कर रहे थे कि आगे जो ऊर्जा की कमी है, बा-, बा-, चैलेंजेस है इंडिया में, क्योंकि ऊर्जा काफ़ी ज़रूरी है इंडिया में, तो इथेनॉल की बात की जा रही है सर। अभी हम भी देखे हैं नागपुर में एक, अ, सीएनजी पंप में वो शुरू किया है, तो आगे कितना, अ, चैलेंजेस है ऊर्जा को लेकर और इथेनॉल कितना वो फुलफिल कर सकता है?
देखिए, पहले तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि धर्मेंद्र प्रधान जी और नितिन गडकरी जी, ये हमारे रोल मॉडल कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं। जिस पोर्टफोलियो को इन्होंने संभाला बहुत ही एफिशिएंटली और उन सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा कार्य हुआ and everything went out to perfection. हम तो आशा रखते हैं कि बाकी सब भी ऐसे दोनों हमारे जो डायनामिक यूनियन मिनिस्टर्स हैं उनकी तरह हर हर मिनिस्ट्री का कार्य करे तो बहुत बढ़िया करा। दूसरा, जाके आपने जैसे बात करी रिगार्डिंग एथेनॉल और other alternative fuels like hydrogen, solar power, तो जिस दिशा में हम जा रहे हैं, और जैसे आज नितिन गडकरी जी ने भी बोला कि देखिए एथेनॉल is from farm बनता है, फार्म प्रोड्यूस से। आज हमारा major revenue oil, oil diesel वगैरह के पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के इंपोर्ट में लगता है। अगर जो हम इसको एथेनॉल में शिफ्ट करते हैं, पहले तो it is a greener fuel, and number two, जो एथेनॉल बनेगा वो तो फार्म प्रोड्यूस से बनेगा, तो उससे हमारी फार्मर्स की इनकम भी बढ़ेगी, सो उसका डबल बेनिफिट है। फिर बात कर रहे थे हाइड्रोजन के बारे में। हमारे प्रधानमंत्री जी हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन मिशन और बिल्कुल उसको आगे ले जाना चाहते हैं, and hydrogen will be the cheapest and the best fuel possible. तो जिस दिशा में हमारे धर्मेंद्र प्रधान जी ने जैसे शुरू करा, नितिन गडकरी जी ने सोच है और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, मोदी जी की सोच है, हम जरूर देखते हैं कि भैया दो तीन साल के अंदर, क्योंकि हमारे को एनर्जी में सेल्फ सफिशिएंट, आत्मनिर्भर होना ही पड़ेगा और यही तरीका है जिससे हम सेल्फ सफिशिएंट और आत्मनिर्भर हो सकते हैं।
सर, एक बात भी कहें कि Delhi को तो अगले कुछ साल में हम पूरा पोल्यूशन फ्री करेंगे। सिर्फ Delhi नहीं सर, दूसरे शहर में भी पॉल्यूशन एक बहुत ही चिंतित बात की है, तो उसको लेकर सर क्या रोल मॉडल होना चाहिए आपके हिसाब से?
नहीं, जिस तरह से नितिन गडकरी जी ने पूरा बताया, जैसे बसेस इलेक्ट्रिक हों, हमारी जाके सीएनजी पे, एल पे अपना व्हीकल्स काम करें, और यहाँ पे जिस तरह से हम ये जो इसके अलावा जैसे हम कोल फायर्ड प्लांट्स वगैरह जो हैं,
और सर फार्मर प्रोड्यूस जो जला देते हैं वो भी सर,
हाँ, वो पराली वगैरह जलाने की ज़रूरत ना पड़े, उसको भी जाके हम लोग यूज़ कर सकते हैं चीज़ों में। तो मेरी समझ से जो जिस तरह से इन्होंने ये भी बताया, जैसे सारे हाईवेज़ वगैरह बन रहे हैं, अब Delhi में जाके जो ट्रैफिक आता है वो नहीं आएगा, तो ये सारी चीज़ें जब होंगी तो अवश्य ही जितनी पोल्यूशन यहाँ पे होती है, तो जो जैसे अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर Delhi के लिए आफत होते हैं, हमारी समझ से बड़ी शीघ्र ही ये सारी जो पोल्यूशन के इश्यूज़ हैं वो कंट्रोल हो पाएंगे, क्योंकि जो सरकार की विजन है और सोच है बिल्कुल ही बहुत बढ़िया है, उत्तम है और हम उसको पूरे उसके साथ सहमत हैं।
वोकल फॉर लोकल और आत्मनिर्भर भारत दोनों जो कंसेप्ट है, आप सर किस तरह देखते हैं उन दोनों को?
देखिए, जब ये आत्मनिर्भर भारत और वोकल फॉर लोकल की बात करते हैं तो ये डेफिनेटली ये नहीं हो रहा कि हम दुनिया से अलग हो रहे हैं। हम सिर्फ ये कहना चाह रहे हैं कि भाई जाके अगर देश पे क्षमता है तो उस क्षमता को हम क्यों ना आगे लेके आएँ। हमारे पास स्किल है, हमारे पास नॉलेज है, एक्सपर्टाइज है, तो हम वो चीज़ों को आगे क्यों ना लाएं। मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूँ, जैसे अभी हेल्थ केयर के बारे में अगर बात करें, हमने ये देखा था कोविड नाइन्टीन में क्या हुआ। अमेरिका हो, यूरोपियन यूनियन हो, इंग्लैंड हो, ये सारे देशों में जितनी उनकी पॉपुलेशन है कंपेयर टू द पॉपुलेशन जहाँ वो डेथ्स हुई हैं वो रिकॉर्ड हाई हुई हैं। अगर हम अपने, अपने देश को लेके चलें तो जो हमारी पॉपुलेशन है और उसके रेशियो में अगर हम डेथ्स देखें तो बहुत, मतलब we are fantastic as compare to them. Yes, बड़ा दुख की बात है कि बड़ी डेथ्स हुई, लेकिन compare to these advance countries we did very well. अब अगर हम सोचते हैं कि हमारे को यूरोपियन यूनियन, अमेरिका और इंग्लैंड के जैसा हेल्थ केयर सिस्टम इंडिया में लाना है, मतलब सिर्फ एलोपैथिक सिस्टम पे हमको अगर रिलाई करना है, तो फिर तो हमारे को बीस पच्चीस साल लगेंगे उ-, उस टाइप की इन्वे-, इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए। तो हमारी मोदी सरकार ने हमारे आयुष सेक्टर को बहुत प्रोत्साहन दिया है। हमने देखा है कि भाई traditional Chinese medicine with allopathy system could control this Covid pandemic very well in China. So इस समय हमारी सरकार जो है उसने आयुष सेक्टर को बहुत सारा प्रोत्साहन दिया है, उसको इनकरेज करा है। सरकार समझती है कि जाके जो हमारा भारत का प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम है वो आयुष सिस्टम है, तो उसको जाके वो उस सिस्टम को इनकरेज कर रही है, प्रमोट कर रही है, नेशनल हेल्थ मिशन में ला रही है। और इसके अलावा जाके जब ये आयुष सिस्टम बढ़ेगा तो जो हमारा ये प्रॉब्लम है विद द फार्मर्स की इनकम को जो डबल करना है, तो उसमें भी उसकी मदद आएगी, क्योंकि जो बेसिक रॉ मटेरियल चाहिए होता है आयुर्वेदा यूनानी सिस्टम में वो हर्ब्स होती हैं, मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं। तो अगर जाके हमारे को फार्मर्स की इनकम को डबल करना है तो उनको जाके वीट एंड राइस से उनको शिफ्ट करना पड़ेगा to medicinal plant cultivation, medicinal herbs cultivation. इससे उनकी इन, आ, जो इनकम है वो डबल नहीं पाँच गुना भी हो सकती है।
मुल्तानी जी को हम देख चुके हैं वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर, सर प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, प्रायोरिटी क्या रहेगा सर? Last question.
प्रायोरिटी ये रहेगा कि भैया जो भी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के गोल्स हैं कि भैया भारत को five U S D five trillion economy बनाना है, आत्मनिर्भर भारत बनाना है, फार्मर्स इनकम को डबल करना है, हर घर नलकूप पहुंचाना है, हर, हर, हर इंडियन के पास हाउसिंग, उनके पास घर अपना हो, एजुकेशन सबकी हो। तो ये जितनी भी ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं उसमें हम क्या, उसमें हम आहुति डाल सकते हैं, उसको हम गवर्नमेंट सरकार के साथ मिलकर हम कैसे बढ़ सकते हैं।
क्योंकि अगर यूएसडी 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनती है तो इसका मतलब बेसिकली ये हो रहा है we are increasing the size of the pie. भाई देश के पास ज़्यादा पैसा होगा तो उसी तभी तो जाके सबका एक, अ, अ, पर एनम इन, उनकी इनकम बढ़ेगी। तो हमारे को सबको मिलकर पूरे देश को पूरा प्रॉस्परस देश बनाए तो हमारी उसकी मेन फोकस होगी। और उसको अचीव करने के लिए हमारा ये भी थ्रस्ट होगा कि भैया ईज ऑफ डूइंग business पे हमारा थ्रस्ट होगा, reduction in cost of doing business पे हमारा थ्रस्ट होगा, और हमारा एक्सपीडियस कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट और जस्टिस पे भी हमारा थ्रस्ट होगा। और हम सरकार के साथ मिलकर जो भी हमारी समस्याएं हैं हम उनके सामने लेके जाएंगे विद सजेस्टेड सॉल्यूशंस, और ये सरकार सुनती है और हम मिलकर आगे जो भी हमारे लक्ष्य हैं उसको हम अचीव करेंगे।
Thank you sir.
Thank you.
ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ PradeepMultani ଯିଏକି ନିଜର କଥା ରଖୁଥିଲେ, ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ଏବଂ ସେଇ ପ୍ରାୟୋରିଟିରେ, ଯେଉଁ ପ୍ରାୟୋରିଟିରେ ସେ ପୂର୍ବରୁ କାମ କରୁଥିଲେ, ସେଇ ପ୍ରାୟୋରିଟିକୁ ନେଇକି ଆଗକୁ ବଢ଼ିବେ। ଯେଉଁ ଫାଇଭ୍ ଟ୍ରିଲିୟନ୍ ଯେଉଁ ରହିଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଲକ୍ଷଣ, ତାକୁ ନେଇକି ସେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବେ ଏବଂ ଇଜ୍ ଅଫ୍ ଡୁଇଂ business ଉପରେ ମଧ୍ୟ ସେ ଫୋକସ୍ କରିଛନ୍ତି। ତେବେ ଅପେକ୍ଷା ରହିବ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ତାଙ୍କର ଏ ସକ୍ସେସ୍ ଆହୁରି ଆଗକୁ ବଢ଼ୁ, ଯେଉଁ ଟାର୍ଗେଟ୍ ରଖୁଛନ୍ତି ସେ ଟାର୍ଗେଟ୍ର ମଧ୍ୟ ଆଚିଭ୍ ହାସଲ କରନ୍ତୁ। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ନୀରଜ ସହିତ ଗଗନ, Argus News।